रिप्रोड़क्शन लिविंग थिंग्स प्रोड्यूस अदर लिविंग थिंग्स लाइक देम्सेज वेरी इंपोर्टेंट रिप्रोड़क्शन यानि क्या जो लिविंग थिंग है वो लोग अपने जैसा ही दूसरा लिविंग थिंग पैदा करते है उसे कहते है रिप्रोड़क्शन अभी इंसान के पेट से इंसान का ही बच्चा पैदा होता है ना क्या घोड़े का बच्चा पैदा होता है नहीं क्या नहीं गोड़े के पेट से गोड़े का बच्चा, बकरी के पेट से बकरी का बच्चा, मुर्गी के पेट से मुर्गी का बच्चा, मुंगी के पेट से मुंगी का बच्चा तो जो living thing है वो जैसा है वैसा ही बच्चा होता है Some animals give birth to their young ones कुछ animals जो है वो बच्चे को जनम देते है जैसे के इंसान है न इंसान अंडा डालता है क्या नहीं इंसान बच्चे को ही पैदा करता है न तो बच्चे पैदा होते है वो birth of young ones होता है और some lay eggs और कुछ living things है वो लोग अंडे डालते है their young ones hatch out of the eggs जब वह बैटके अंडे को उप देते है उसके बाद में अंडे में से बच्चे बाहर आते है ओके new plants are produced from the seeds अभी plants कैसे ग्रो होते है अभी आम का आम का जो यह रहता है न कोई गुठली वो जमीन पे गिरेगा तो क्या जामून का पेड उपता है क्या नहीं न जामून का बीज गिरेगा तो उसमें अलूपते क्या नहीं न तो जामून का बीज गिरेगा तो जामून का ही पेड आएगा आम का कोई गिरेगा तो आम का ही पेड आएगा है ना तो इस तरह से new plants are produced from the seeds stems याने फांदी डाली और leaves of plants ठीक है अभी money plant का पत्ता भी लगा देंगे ना तो वो भी बढ़ जाता है stems से बढ़ते है और seeds से जैसे डाली लगा दिया गुलाब का तो बढ़ गया वह ऐसा the process by which a living thing generate a new living thing like itself is called reproduction or procreation अभी एक living thing ने अपने जैसा ही दूसरा living thing पैदा किया उसे कहते है reproduction or procreation ठीक है reproduction is a characteristics of living thing fourth वाला हो गया first वाला हो गया respiration second excretion third is reproductive responsiveness in stimuli and fourth is reproduction ठीक है बहुत important है यह पूरा लेसन ही important है बबाबा now use your brain power है ना brain तो use करो देश को why have some many types of plants and animals been able to survive on the earth even today आज भी प्लांट्स को और animals को धर्ती पर survive करना क्यों पढ़ रहा है है तकलीफे क्यों जेलनी पर रही है मैंने तो आप लोग को बताया ही है देखो अभी यह है क्या गोट यह है पेड़ देखो भी कितना हरा बरा अच्छा दिख रहा है फिर यह बड़ा हो गया यह पेड़ भी बड़ा हो गया इसको बच्चा हो गया तब तक यह पेड़ पीला हो गया इसका बच्चा बड़ा हो गया यह विचरा गया देखो पेड़ की पत्ते भी जड़ फिर उसके बच्चे को बच्चा हुआ और यह पेड़ फिर से हरा भरा हो गया पत्र जड़ाता है ना पच्चर के बात फिर से सा वान आता है तो क्या है, पेड़ का लाइफ बहुँत जादा है और एनिमस का लाइफ कम है I think, अभी देềखते हैозможно क्या है ये है life span, life span याने कितना साल तक जीवन है, जीना है definite life span, definite याने पका life span At a certain stage of life, living things become capable of reproduction अभी अपने जैसा ही दुसरा जीव पैदा करने के लिए जो living thing है, उसको पहले बड़ा होना पड़ता है क्या नहीं अभी पास साल का बच्चा, उसको बच्चा हो सकता है क्या, नहीं हो सकता उसको पहले पूरा बड़ा होना पड़ेगा, पचीस साल तो 18 साल, 19 साल, 20, 20, 22, 30, जैसे भी तो उसके बाद वो अपने जैसा ही बच्चा पैदा कर सकता है Later on, in life reproduction stage, their organs become weak and still later their life comes to and अभी क्या होता है, बच्चा पैदा होता है, reproduction हो रहा है, फिर जैसे ऐसे उमर बढ़ते जाती है वो animal के organs जो है, वो weak होते जाते है, कमजोर होते जाते है and still later, उसके बाद क्या होता है, their life come to and अखिर में उनका जीवन समाप्त हो जाता है, end हो जाता है life का, मतलब वो dead हो जाते है, मर जाते है in other words, living things die, simple word में कहना है, जो पैदा हुआ है, वो मरना ही है उसको the life span of different animal and plants are different, अभी life span जो है, जीवन, life हर living thing का जो life है, वो अलग-अलग है, ठीक है, animals में और plants में for example, the life span of the dog is about 12 to 18 years, while the ostrich lives for 50 years अभी ostrich क्या है, एक देखो, वो बर्ड आता है, उसके पैर बहुत लंबे रेते है, उसका बोड़ी भी बहुत बड़ा रेता है ostrich आपने देखा नहीं रेगा, तो इंटरनेट पर देखो, आप उसके पैर ना, इसे बड़े बड़े रेते हैं, लंबे रेते हैं, और उसका जो बोड़ी होता है न, वो बहुत ही होता है उसका गला भी लंबा रेता है बहुत, ऐसे, देखो, इस तरह से हो, इसके जो फेदर से रेते हैं, बहुत मोटे रेते हैं, इस तरह से रेता ही है, ostrich, और उसका लाइफ स्पन कितना है, 50 years, You may have wondered what exactly the living things are, how they came into being and so on, तो हम लोगों को इसे surprise लगता है, wondered होना यहने, थोड़ा अचीब दबना कि exactly living thing का यह जो है, लाइफ स्पन, how they came into being and so on, कैसे वो लोग जीते हैं, Do you know, क्या आपको पता है, the life span of the giant turtle, देखो, यह है turtle, याने कच्छवा, बहुत बड़ा कच्छवा है, Found on the Galapagos Island, Galapagos Island in South America is about 170 years, South America के Galapagos Island में, यह कच्छवा पाया जाता है, और उसकी उमर कितनी है, 170 years की है, on the other hand, the life span of the mayfly ranges from 1 hour to 24 hours, और मक्खी की life कितनी रेती है, एक से देड़ घंटा, एक घंटा या देड़ घंटा, यह जो flies है, उनकी life, एक या देड़ घंटा रेती है, Can you tell of the honeycomb and a wall, what are they made of, यह देखो, यह honeycomb है, और यह है दीवार, ठीक है, यह हम लोग रहते हैं अगर में, यह वाली दीवार है, वीटों से बनाई हुई, और यह honeycomb ने honey से बनाया हुआ है, ठीक है, तो अभी क्या है, इसमें बताया हम लोग को, You may have seen the small compartments of a honeycomb, यह देखो, यह छोटे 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 क्या है, यह compartments है, 1, 2, 3, 4, 5, यह जो है सब compartments है, honeybee ने बनाया हुए है, इस compartments are joined together to form a honeycomb, अभी इन compartments को honey ने कैसे किया है, A wall has bricks to construct a wall, अभी दीवार बादने के लिए हम लोग को क्या लगता है, bricks लगती है, उससे हम लोग यह दीवार बनाते है, So, a wall has bricks, to construct a wall, we formally join the bricks together, और हम लोग bricks को भी एक साथ join करते है, अभी the cellular structure, अभी हमारे जो body के अंदर जो cell होते है न, अभी उन लोगों का structure कैसा है, उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे, Living things are made of a small unit called cells, ठीक है, living thing के अंदर क्या होते है, cells होते है, All the actions and processes in the bodies of living things are brought about with the help of these microscopic cells, अभी हम लोगों को यह cells दिखेंगे, नहीं हम लोगों को cell देखने के लिए, microscope के नीचे से देखना होगा, और अपने body में, जो भी action होता है, जो भी process होता है, living things के अंदर, वो किस की वजह से होता है, इन microscopic cells की वजह से होता है, Some living things are made of a single cell, यानि, कुछ living things ऐसे है, जो एक ही cell पर जिन्दार हैते है, These are called unicellular organism, fill in the blanks, या answer in one sentence, या true or false, On the other hand, the living things that are made of many cells are called multicellular organisms, जो living things में एक से ज़्यादा बहुत सारे cells होते है, उसे केते हैं, multicellular organisms, The amoeba and some other microorganisms are unicellular, अभी amoeba, Give example, unicellular में क्या आएगा, amoeba, और multicellular में तो बहुत सारे हैं, Are unicellular, while man, cow, mouse, cockroach, elephant, banyan tree, the onion, plants, etc. Are all multicellular organs, All the characteristics of living things are seen in every cell of a living thing, जितने भी living things हैं, उन लोगों के अंदर आप लोगों को cell दिखाई ही देंगे, चाहे वो multicellular हो या वो unicellular हो, लेकिन cell तो होता ही है, Whether it is unicellular or multicellular, Unicellular याने एक ही और multicellular याने बहुत ज्यादा cell, Cellular structure is the main characteristic of living thing, Fifth point, cellular structure are main characteristics of living things, Even though the number of cell may worry, चाहे उनके body में कितने भी numbers of cells वो, देखो, ये क्या है, various living things यहाँ पर बताया है, बहुत बड़ा पेड़ बताया है, छोटा वाला भी दिखाया है, ये snail भी दिखाया है, और बड़ा elephant भी दिखाया है, और ये है pigeon, ये है cockroach, ये है पेरा मोशियम, पेरा मोशियम और अमीबा, unicellular में, give two two names में ये नाम आएंगे आपको पुछने के लिए, तो unicellular एक की cell होता है, इसके अंदर देखो, ये एक की cell होता है, तो ये दो नाम वक्का कर लिए अपने दिमाग में, बाकी multicellular में तो आप लोग कितने भी नाम लिख सकते हैं, animals और plants और human beings के, ठीक है, Now, the institutes that work for the survey and conservation of the various plants, अभी कुछ institutions है, वो लोग plants के लिए survey कर रहे हैं and animals के लिए भी कर रहे हैं, in different parts of India are the botanical survey of India, 1890 में, botanical याने जो जाड़ घास कूस का पढ़ाई करते हैं, उसको botany कहते हैं, तो इन लोगों ने क्या किया, survey किया, कितने animals से, कितने प्रकार के plants से, उनके क्या क्या parts से उसके बारे में and the geological survey of India, 1916, respectively, in case you find the unfamiliar plant or animal in your surroundings, you can communicate with this institute to obtain more information about it. अगर आप लोगों के आजवाज़ो में, आप लोगों को ऐसा कुछ पेड़ हो गए दिखाई दिया, जो आपने कभी पहले देखा ही नहीं था, अगर ऐसा कुछ है, तो आप लोग इन लोगों को बताओ, ये लोग आएंगे, survey करेंगे और उसके बारे में आप लोगों को जानकारी देंगे, ठीक है, can you tell in what way are plants and animals useful to us, अभी हमारे लिए किस काम में आते हैं, plants और animals, useful living things, plants are used for household as well as industrial purpose, ठीक है, घर में भी हम लोगों काम में आते हैं और industries में भी काम में आते हैं, for example, fenugreek, methi, खाते हैं ना हम लोग, potato, okra याने भिंडी, देखो भिंडी का नाम okra भी हम लोग lady finger थे हम लोग लेडी फिंगर थे अभी तक बार नहीं निकले, apple banana are used as food, while वसाका याने अडूलसा, हाँ अडूलसा, यह है ना यह हर भाए हब, दवाई के लिए use होता है यह, वसाका याने अडूलसा, हीरडा, बहडा, right to two names में यह नाम आ सकते है, asparagus are used as medicines, यह सब क्या है, hops है, इसका हम लोग medicine में use करते हैं, animals are also useful to us, dog, cats, cows, buffaloes are kept for domestic uses, domestic यह ने पालने के लिए, fish, sheep, fowl are used as food, यह लोग को हम लोग खाना खाने के लिए, right to two names, while animals like horse, oxen, camel, crew, useful in various occupations, अभी जैसे कई जाना है, आना है, तो गोड़े का use करते हैं, oxen, bell का use करते हैं, camel का use करते हैं, इदर रेत में, राजस्थान में, camel पे बैठ के गुमते हैं नो लोग, the earthworm is very useful in agriculture, अर्थworm याने गांडू, जो लाला लेदरा बारिज में बाहर निकलता है, मिट्टी में से भी जारा, पानी की हो जैसे, तो वो अर्थworm जो है, वो agricultural का जो किसान होता है, उसे उसका friend कहते हैं, क्यों, क्योंकि समीन के अंदर की जो मिट्टी होते हैं, उसको बहुत soft करने का काम, यह अर्थworm करता है, इसके लिए वो agriculture के लिए बहुत useful है, इन लोको मारना नीची है, आप लोगों को, harmful living things, अभी देखो, living things में कुछ harmful, याने धोका दायक, living things भी है, जिनकी वज़र से हम लोगों को धोका है, harmful याने धोका देने वाले, Some animals and plants around us are harmful to men, कुछ animal or plant, इसके लिए harmful है, इनसानों के लिए, for example, mosquitoes, याने मच्छ, कटे ना मच्छ के होज़र से कितनी बिमारियां फैलती है, Flies, मक्खी, बीमारी का ज़र, spread diseases, कॉक्रुचे, याने कॉक्रुच तो मालोग लगे है दों लोगो, मराटी में जुरण, माइस, याने चुहा, रैट्स, जो बहुत बड़ा होते है ना घूस बोदे ना उसको, इसको माइस बोदे है, रैट्स याने चुहे, destroy our food, अपना खाना क्या करते थे हैं, नश्ट कर देते हैं, destroy कर देते हैं, खराब कर देते हैं उसको, लाइस, जो लड़कियों के सिर में होता है ना, जू जू, जू बोल दे ना उसको, फिर मम्मी बारी कंगी से खीच-खीच के निकालती है, और टीक्स, याने उसके अंडे रेते ना वो, चिपक्ये बेटते बालों में वो, टीक्स, जू, लाइस याने जू, टीक्स, also spread diseases, इनसे भी बिमारियां फैलती है, the bites of some poisonous lizard, bites याने काटना, अभी अगर ये हम लोगों काटेंगे, तो क्या होगा, कर्ण, poisonous lizard, जहरी ले, पाल, spider, स्पाइडर भी जहरी ले होते हैं, घ्यान में रखना, snakes, sap and scorpions, याने बिच्चू, can even cause death, इनके जहर से इंसान मर भी सकते है, if wild elephants enter human settlements, they cause a lot of destruction, अभी elephants नॉर्मली जंगल में रहते हैं, लेकिन कभी कबार क्या हो जाता है, ये लोग इंसान जहा रहते हैं, वहाँ पर घुश जाते हैं, तो घुशते हैं, तो पूरा घर दोड़ दालते हैं, इंसानों को नुकसान करते हैं, पता नहीं, कुछ भी हो सकता है, elephant के साथ तो कौन लड़ेगा, कितना बड़ा रहता हैं और कितना ताकत वर रहता है, तो वह भी बहुत नुकसान कर देता है, क्या करता है, नुकसान, some plants too, can be harmful, कुछ plants भी हैं, जो बहुत harmful है, धोकादा हैं कि हम लोग के लिए, as for example, the daughter, parthenium and other weeds, अभी देखो, ये धोतरा का जो पेड होता है, ये के लिए नाम तुम लोग याद कर लो, और spelling भी प्लीज याद कर ले राइट टू-टू नेम्स में ये पक्यात है, या फिर आप लोग को पूछेंगे के harmful क्या-क्या है, living things के लिए तो उसमें भी आप लोग को ये लिखना पड़ सकता है, parts of the nettle, kolocasia leaves, cause itching, ये जो ये नाम खुजिली वाला पेड, ध्यान में रग ना, इनलों के नाम, खुजिली वाले पेड है ये, खुजिली बनाते ही, इच्छीं करना है ने खुजाना, plants like allander, lantana have strong odors, काटे रहते हैं उसके अंदर बहुत ज्यादा, the dhatura plant is poisonous, uncontrolled growth of fungi and algae in water, pollutes drinking water and may cause the spread of diseases, अभी बारिश ये मौसा में हम लोग देखते हैं ना, pond में, तालाब में, नदी में, सब क्या होते हैं फंगी लग जाते हैं पूरी green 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 गंदी चिक्कट चिक्कट हो जाती हैं वो, फिर अगर हम लोग वही गंदा वाला पानी पीएंगे, तो क्या होगा, क्या बढ़ेंगी बिमारियां बढ़ेंगी, disease याने बिमारी अलग अलग तरह के, जीसे पानी के होजा से फेलने वाली बिमारिया कौन सी है कॉलरा है, डाइरिया है, district librine, जिसमें वामीटिंग, lo주는 motion, जॉन्डी से जॉन्डी से लाइण है, यह दिखें यह जो जहरें लेह ना, जो हम लोग को नुकसान पोचाते हैं, ये वो ऐनीमल्स है, ये देखो धतुरा का फूल, एक्जाम में आ गया ना, तो देखे रखना बहुत आसान है, और ये है, कोलोकसिया लिव, ओके ये अलूखा पान है, जो हम लोग खाते हैं न, हाँ, ये भी देखते हैं तो कुछ Now, wild animals, wild animals यहने, जंगली animals, wild animals that hunt other animals for food are called predators, अभी यह जो जंगली जानुवर है, यह लोग क्या करते हैं, दुसरे animals को खाते हैं, खाना बना के, तो इन animals को क्या कहते हैं, predators, for example, tigers, lions, wolves, leopard, sometime due to deforestation, such animals enter human settlements in search of food and may kill domestic animals or people, अभी deforestation याने, क्या deforestation याने, जंगल को पूरी तर से काट देना, अभी यह विचारे animals हैते हैं, जंगल में, जारियों में, अगर इनसान ने जार ही काट दिये, तो यह जाएंगे कहां, जार ही नहीं रहें, तो उन लोग को animals कहां मिलेंगे फिर, तो इस तरह से क्या हो रहा है, यह लोग क्या कर रहें फिर animals, अपने इनसानों के settlements में, गाओं में वगरे घुसते हैं, फिर क्या करते हैं, धूनते हैं, खाना धूनते हैं न, वोग विचारे जीएंगे कैसे नहीं तो फिर, फिर लोग क्या करते हैं, जो गाए बेल बाहर ब खरी, जो भी पेट बने के लिए तो खाएंगे वो लोग, तो उनको मार डालते हैं, या फिर, जो इनसान मिल गया, तो इनसान को भी मार के वो लोग खा लेते हैं, कौन, wild animals, tiger, lion, leopard, right to two names, में भी आ सकता हैं ये, अभी find out, watch tv channel such a national geographic discovery and collect information regarding various plants and animals found in our surroundings, have a class discussion with reference to the collected information, देखे, अभी आप लोग discovery channel में जाईए और information collect कीजिए, always remember, याने हमेशे याद रखे, many plants and animals in nature satisfy our needs, plants और animals जो पुद्रत में हैं, वो लोग हमारी जरूरते पूरी करते हैं, in the use of such plants and animals should be restricted only to our needs, कुछ plants और कुछ animals हैं, जो इसे हम लोग नहीं खा सकते हैं, जिनका हम लोग कुछ भी use नहीं कर सकते हैं, we should not pluck leaves, हमें कभी भी unnecessary पेड़ के पत्तों को तोड़ना नहीं, चाहिए प्लक करना हैंने, तो ना किसी किसी को आसे तोड़ना चलते चलते पत्ते खिचके जाते हैं, डालिया खिचके जाते हैं, तो ऐसे आप लोगों को नहीं करना है, flowers and fruits unnecessarily, बिना बजह पत्तों को, फूलों को, फलों को नहीं तोड़ना चाहिए, unnecessarily याने बिना बजह एनिमल शुड नाट बी हंटेड, एनिमल का शिकार नहीं करना चाहिए, हंटेड याने शिकार करना, they should not be teased, just for fun, मैंने देखा हैं, जो बच्चे रेते ना, छुड़े-छुड़े, वो नीचे कुदते हैं, तो क्या करते हैं, उनलोग को पत्थर मारते हैं, कड़ी लेके, उनलोग को काड़ी लेके, उनलोग को टोचते हैं, बिचारों को, इतना परिशान करते हैं, तो इस तरह से आप लोगों को नहीं करना चाहिए इससे बहुत इसका नचीजा हो सकता है आपको वो काट लेगा तो फिर जाओ कि 14 इंजेक्शन लेने के लिए तो अभी हम लोगों की क्या responsibility है सब लोगों की क्या responsibility है plants और animals को protect करना है हम लोग को संभालना है ये है हमारी responsibility अभी इस lesson में हम लोगों नहीं क्या क्या सिखा We, what we have learnt, growth, respiration, excretion, reproduction, reproductiveness, two stimuli, movement, a definite lifespan and a cellular structure are the characteristics of living things. Okay? Now, second is what? Animals grow for certain period of their life. Animals, कुछ period के लिए उन्नों का life grow होता है. Plants, however, grows as long as they live. Plants का कह है? जहां तक ये जीते हैं, तब तक इनका growth होते रहता है. Animals have specific organs for respiration. Animals को सांस लेने के लिए एक specific organ होता है. While plants respire through microscopic pores on their leaves and stems. Differentiate between, maybe ये सब आ सकता है आप तोगों को. The process of climbing waste product from, sorry, eliminating. The process of eliminating waste products from the body is called excretion. All living things have the ability to reproduce. Reproduce. Reproduce है ने अपने जैसा ही दुसरा जीव पैदा करना. Living things move because of their ability to respond to stimuli. अभी हम लोग move करते हैं, क्योंकि हम लोग response करते हैं. Plants show spontaneous movements but they cannot leave their place and go elsewhere as animals do. Do. अभी इसमें क्या बता हैं उन्होंने अभी हम लोग जो animals हैं, हम लोग उनके तो पैर हैं, हम लोग तो सब जगे पे घुमते फिरते हैं. तुम लोग ने कभी plants को देखा हैं क्या, घुमते फिरते, नहीं ना, तो कैसे घुमेंगे बेचरे, उन लोग की तो roots होते न, वो तो जमीन के अंदर गहे रहते हैं, तो इसके लिए जो plants होते हैं, वो भी living thing हैं, लेकिन वो लोग एकी जगे पे खड़े रहते हैं, वो यहा वहाँ घुम नहीं सकते, ने तुम लोग को भी रोड पे plants घुमते वे दिखाए देते थे, living things have a definite life span, हर living thing को एक definite life span है, at the end of which they die, और अंत में उन लोगों की मौत हो जाती है, जो पैदा हुआ है, वो मरेगा ही, वो मरने ही वाला है, many animals and plants are useful to us in our daily life, को बहुत सारे plants और animals जो है, हम लोग को daily life में useful होते है, some animals and plants can be harmful to us, कुछ animals और plant है, जो हम लोगों के लिए harmful याने धोकादायक होते है, The smallest unit of a living thing is the cell, यह आएगा आपको fill in the blanks में, अपने body में का smallest living thing क्या है, जिसकी वज़े से ही हम लोग जिन्दा है, तो इस तरह से आप लोगों का question, exam का यह अपना lesson complete हो गया है, living world, फिर यहाँ पर कुछ question और answers भी है, यह मैं आप लोगों को बाद में explain करने वाली हूँ, क्यूंके अभी बहुत बड़ा वीडियो हो गया है, फिर यह upload होने में बहुत time जाता है, ठीक है, बहुत जल्दी ही मैं आप लोगों को यह answers explain कर देती हूँ, ओके चलो फिर, बाई बाई, all the best, मुझे like और subscribe करना भूलना मतना बच्चो, ओके देन, बाई